अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की घटना के बाद में कई तरह की प्रतिक्रियाएं आ रही है, लेकिन समाजवादी पार्टी क्या कहती है, हमारे साथ बात करने के लिए समाजवादी पार्टी के नेता अमीक जमई हैं। अमीक जी, क्या लगता है आपको एएमयू में जिस तरीके के नारे लगे हैं, बाकायदा राष्ट्रगान हो रहा था, गणतंत्र दिवस का मौका था, अल्लाह अकबर का नारा, आपको लगता है इस तरीके की चीजें एएमयू प्रेमिसेस के अंदर हो रही हैं?
देखिए, रिपब्लिक डे के बाद जो एनसीसी के कैडेट हैं, एनसीसी में वो लोग जाते हैं जो इस देश में देश प्रेम के लिए या भविष्य में सेना में जाने के लिए जिनका एक जज्बा होता है मुल्क के लिए। और हमारा देश, मसला क्या है, प्रॉब्लम क्या है कि हमारा देश जो हमारी फ्रीडम स्ट्रगल की स्पिरिट थी, इंक्लूसिव स्पिरिट, उससे कट चुका है। हमारे स्ट्रगल में नारे लगते थे अल्लाह अकबर, हर हर महादेव, ये नारे एक साथ कॉइन होते थे। हम देख रहे हैं कि जो वीडियो दिखाया जा रहा है वो सिर्फ अल्लाह अकबर का दिखाया जा रहा है, जबकि उसमें भारत माता की जय के भी नारे हैं। आप वीडियो को खंगालिए, हम ये कहना चाहते हैं। दूसरा, अलीगढ़ के ऊपर शक क्यों है? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने इस मुल्क को बनाने में, इस मुल्क को खड़ा करने में, हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक मिनी इंडिया है। तो इस तरह से मुझे लगता है कि एएमयू को टारगेट करना, जिससे शिक्षा पर बात ना हो।
इसमें टारगेटिंग किस तरीके से आपको लग रही है, क्यों लग रहा है इसी सियासत? क्योंकि वहाँ जो हो रहा था उसका फुटेज आया, वो वीडियो हो रहा है वायरल सोशल मीडिया पे, लोग उसको बाकायदा उस पर कमेंट।
जब आप पूरा वीडियो देखेंगे, ये ये एक साजिश है जेएनयू के बाद से। जेएनयू में जो वीडियो थे वो कॉन्कॉक्टेड थे, बाद में आया वीडियो से छेड़छाड़ की गई थी। इस वीडियो को जब आप पूरा देखें तो एनसीसी का जब प्रोग्राम हो गया, जब बच्चे बाहर आए तो जोश में, जज्बे में रिपब्लिक डे के अल्लाह अकबर, भारत माता की जय के नारे में समस्या क्या है? हमें तो कोई समस्या नहीं लगती। हमें लगता है कि ये नारे और मजबूत होने चाहिए, जिससे इंटीग्रेशन, हमारी एकता, हमारी कौमी एकता वो और प्रगाढ़ हो। तो इस तरह से इशू बनाकर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को कॉर्नर करना, ये भारत को कॉर्नर करने जैसी बात है।
एक और घटना हुई अलीगढ़ में, एक टीचर ने राष्ट्रगान गाने से मना कर दिया, बोला बाद में कि मेरा फ्रस्ट्रेशन हो रहा था, लेकिन बाकायदा वहाँ पर एक स्कूल में इस टीचर की इस तरीके का मना करना जो मुस्लिम समुदाय से आता था।
देखिए, जो लोग हमारी भारत की आत्मा के साथ अपने आप को जोड़ नहीं पाते हैं, हमारे रिपब्लिक डे से नहीं जोड़ते हैं, हमारे राष्ट्रगान से नहीं जोड़ते हैं, चाहे वो हमारी संविधान से नहीं जोड़ते हैं, उसके बेसिक प्रियम्बल से नहीं जोड़ते हैं, ऐसे लोगों के ऊपर डी रेडिकलाइजेशन का प्रोजेक्ट लगाना चाहिए। गृह मंत्रालय का प्रोजेक्ट है कि जो लोग हमारी मुल्क की इस अहमियत को नहीं समझते हैं, हमारी जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन 1950 26 जनवरी को इनैक्ट हुआ, दुनिया में एक बहुत बड़ा हिस्ट्री था। जो उसको सेलिब्रेट ना करना चाहे उस कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक प्रियम्बल को, वो इंसान ही नहीं है।
मुसलमान हिंदू तो छोड़िए, वो भारतीय नहीं है।
आपको लगता है इनकी कार्रवाई हो?
इस तरह के कोई भी, कोई भी एलिमेंट हो, राष्ट्रगान का कोई इनकार कोई भी करता है भारत में, या भारत के संविधान को जंतर मंतर पे फाड़ता है, सोशलिज्म को गाली देता है, जो हमारे भारत की बेसिक प्रेमल में है, उनके ऊपर एक तर, मतलब इस पे तो स्वतः संज्ञान लेना चाहिए।
आखिरी सवाल है, जिस तरीके से स्वामी प्रसाद मौर्य के मामले को लेकर के आप देख रहे होंगे रामचरितमानस पर उनका कमेंट करना, लगातार टारगेट करना, आपके अध्यक्ष जी का चुप रहना, फिर भी कुछ ना कहना, आपको लगता नहीं है भाषा की मर्यादा और जिस तरीके से वो टारगेट कर रहे हैं एक समुदाय को?
देखिए, हमारी पार्टी माननीय अखिलेश यादव जी, आप जानते हैं कि वो बहुत ही इंक्लूसिव सोच के विचारधारा के इंसान हैं। हमारी पार्टी का इस तरह के किसी भी इंडिविजुअल स्टैंड से हमारा कोई लेना देना नहीं है, जबकि स्वामी जी ने खुद भी कहा है कि इसका समाजवादी पार्टी से कोई मतलब नहीं, ये तो मेरा विचार है। अब स्वामी प्रसाद जी का अगर कोई विचार है तो उसको जिसको डिबेट करना हो उनको बिठा के डिबेट करे। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने ये जितनी बातें आज हो रही हैं उनके जमाने से कही जा रही हैं, बाबा साहब ने बोली हैं, भीमराव अंबेडकर जी ने बोली हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी मनुस्मृति जलाने का जो चलन है भारत में वो करते थे।
लेकिन आपको लगता नहीं कि अगर सेंटिमेंट खराब होता है, माहौल खराब होता है तो उनको चुप भी रखनी चाहिए?
बेशक हमारा ये कहना है कि हमें एक दूसरे का, सभी धर्मों का, किताबों का, ग्रंथों का भारत में सम्मान है, एक दूसरे में लोगों में टॉलरेंस है, लोग एक दूसरे को चाहते हैं। लेकिन आप ही बताइए कि पठान मूवी रिलीज होती है, आप टारगेट करते हैं प्रॉफिट मोहम्मद को, आप टारगेट करते हैं कुरान को। मध्य प्रदेश में क्या हुआ? मध्य प्रदेश में जहां भी प्रोटेस्ट हो रहा है, बात चल रही है पठान की, बात चल रही है रामचरितमानस की, और आप गाली दे रहे हैं प्रॉफिट मोहम्मद को। अगर आप बतौर मुसलमान भी मुझसे पूछें निजी राय में, भारत का मुसलमान ब्राह्मण समाज हो, क्षत्रिय समाज हो, हम सब लोग मिलजुल कर रहते आए हैं। मुसलमानों ने भारत के किसी भी,
लेकिन ये चीज़, ये चीज़ सोचना समझना चाहिए ना मौर्य जी को भी, आपके इतने बड़े नेता हैं, नए नेता तो हैं
मैं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं, this is, this is regarding the great Hindu inside culture, कि उनके अगर कुछ सवाल हैं, उनको चुभता है अगर कि मैं शूद्र क्यों हूं, तो मुसलमानों को गाली क्यों दे रहे हैं?
नहीं, वो that is
अखिलेश जी का अगर गंगा जल से घर धुला जाता है, वो इंसान नहीं है। वो दुनिया की बड़ी विश्वविद्यालय में पढ़ के आते हैं और यहां का कोई इंसान उनके घर को अछूत समझ के उनके घर को आ, आ, गंगा जल से धुलवाए, उसको तकलीफ नहीं होगी, उन्हें दुख है। ये जवाब आपको देना है।
ये जवाब मुसलमानों का नहीं है कि आप प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कुरान को आप गाली देंगे। तो स्वामी जी को भी हम खुद कहना चाहेंगे कि हमें एक दूसरे की विचारों का सम्मान करना चाहिए।
बिल्कुल साफ तौर पर इस पूरे मामले को लेकर के कहीं ना कहीं अब तूल पकड़ती जा रही है राजनीति। एएमयू में जो घटना हुई उसको लेकर के समाजवादी पार्टी का मानना है कि कहीं ना कहीं ये राजनीतिक साजिश है और इसको पूरे तरीके से देखने की जरूरत है। वहीं स्वामी प्रसाद मौर्य के बयान को उनका निजी बयान बताया है। लखनऊ से कैमरामैन गौरव के साथ अभिषेक मिश्रा, आज तक।